हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं Neurokind Gold injection की जानकारी लेकर आई हूँ। यह मैनकाइंड कंपनी द्वारा निर्मित है और मिथाइल कोबालामिन, नियासिनमाइड और प्यूरिडॉक्सिन इस दवा का घटक है। यह दवा vitamin B supplement, vitamin B six और विटामिन बी ट्वेल्व युक्त एक संयोजन दवा है। यह रक्त प्रवाह के माध्यम से घूमता है और शरीर को लाल रक्त कोशिकाओं का उत्पादन करने में मदद करता है। इसलिए इस दवा को मुख्य रूप से पोषण पूरक के रूप में उपयोग किया जाता है। विटामिन बी की कमी के परिणाम स्वरूप गंभीर एनीमिया, कमजोरी, सुन्नता और झुनझुनी संवेदनाएं हो सकती है। यह इंजेक्शन मल्टीपल स्क्लेरोसिस नामक अपक्षी कोशिका स्थिति के खिलाफ मदद करता है। यह शरीर और दिमाग के लिए तनाव निवारक के रूप में भी कार्य करता है। तो इस तरह से इस दवा की सलाह पोषक तत्वों की कमी में दी जाती है। Neurokind Gold injection के कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, जैसे पेट के निचले हिस्से में दर्द, मतली और उल्टी, योनि से खून बहना, स्किन रैशेस, त्वचा लाल होना। कुछ सामान्य दुष्प्रभाव जो पेट में दर्द, मतली, उल्टी, सिर दर्द, त्वचा लाल चकत्ते आदि हो सकते हैं। ये प्रभाव आमतौर पर अपने आप ही चले जाते हैं। हालांकि यदि साइड इफ़ेक्ट लंबे समय तक बना रहता है तो आपको डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इसके विपरीत संकेतों में एलर्जी हो सकती है। दवा की डोज भूल जाने पर मिस्ड डोज को याद आते ही सेवन करें। मिस हुई खुराक को छोड़ दें यदि यह अगले निर्धारित खुराक के लिए समय है। यह दवा बोन मैरो में न्यूक्लिक एसिड संश्लेषण को बढ़ावा देने और एरिथ्रोसाइटस के परिपक्वता और विभाजन को बढ़ावा देकर रक्त कोशिका उत्पादन को बढ़ाती है। यह सिग्नलिंग एटम के एन एफ के बी मध्यस्थता प्रतिलेखन को नियंत्रित करके भी काम करता है। यह पोली पॉलीमरेज वन को अवरुद्ध करके करता है। इस इंजेक्शन का उपयोग न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर, स्तब्ध हो जाना और झुनझुनी, तंत्रिका क्षति, विटामिन बी थ्री की कमी और भरी हुई धमनियों में दर्द जैसी स्थितियों और लक्षणों से उपचार और रोकथाम के लिए किया जाता है। न्यूरोलॉजिकल विकारों में दर्द और सुन्नता और झुनझुनी Neurokind Gold injection के सबसे सामान्य प्रयोग बताए गए हैं।
इस दवा को गैस्ट्रिक रिफ्लक्स और पेट की बीमारियों से बचने के लिए भोजन के बाद लेने की सलाह दी जाती है। इस दवा को बेहतर परिणाम के लिए दिन में एक बार उपयोग करने की सलाह दी जाती है। इसके उचित उपयोग और आवृत्ति जानने के लिए डॉक्टर से परामर्श करना ज़रूरी है। इस इंजेक्शन को गर्मी से और सीधी रोशनी से दूर और कमरे के तापमान पर स्टोर करना चाहिए। इसे बच्चों और पालतू जानवरों की पहुंच से दूर रखें। साथ ही गर्भावस्था और स्तनपान जैसी स्थिति और लीवर या और भी किसी तरीके की बीमारी है तो बिना डॉक्टर की सलाह के इस इंजेक्शन का इस्तेमाल न करें। तो फ्रेंड, इस तरह से Neurokind Gold injection की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।